जय हिंद, नमस्कार मेरे शेर शेरनियों, लाडो लाडलियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel commando academy पर। तो दोस्तों कल से बहुत सारे बच्चों के मैसेज और कॉल आ रहे हैं, स्पेशली army result को लेके। आप सभी को पता है army agniveer का पहला रिजल्ट आ चुका है, इससे पहले आपने दो लिस्ट देखी होगी। उसके अलावा जो कल से सारा जो रिजल्ट आया है उसमें कितनी कट ऑफ रही है, पेपर में कितने नंबर वाला पास हुआ है, जिसके 88 फिजिकल में उसने कितने नंबर लाने पर उसका सिलेक्शन हुआ है, या अब आपकी जो आने वाली तेरह तारीख को एग्जाम है और उसके बाद में पंद्रह जनवरी को जो एग्जाम है उनमें कट ऑफ कितनी जा सकती है, पूरा का पूरा आपको रिजल्ट दिखाऊंगा, साथ ही उन कट ऑफ के बारे में। साथ ही एक बात और जान लीजिए लाडलो, हर रोज शाम को सात बजे आपकी लाइव मॉक टेस्ट होता है Army का, वो क्लास आपको जरूर अटेंड करनी चाहिए अगर आप Army की तैयारी करते हैं और अगर आपका एग्जाम तेरह या पंद्रह जनवरी को है। ठीक है लाडलो, अगर आप स्पेशली पढ़ना चाहते हैं हमारे साथ तो Commando Academy का APPLICATION डाउनलोड कर लीजिए प्ले स्टोर से और वहां पर भी आप हमारे साथ पढ़ सकते हैं। तो लाडलो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले army agniveer result 2022 का कैसा रहा है देखिए लाडलो। इसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि कट ऑफ कितनी गई है। ठीक है, कट ऑफ जानना जरूरी है आपके, क्योंकि आपके कितने नंबर पे कितने का सिलेक्शन हुआ है, क्या हुआ है। देखिए लाडलो, सबसे पहले एआरओ बेंगलोर का रिजल्ट, ठीक है, हेडक्वार्टर का। इसमें जो जीडी है, जीडी में लगभग 226 बच्चे सेलेक्ट हुए हैं, टेक्निकल में 14 बच्चे सेलेक्ट हुए हैं, ट्रेडमैन में 18 बच्चे सेलेक्ट हुए हैं और ट्रेडमैन जो एट्थ पास था उस पर दो बच्चे सेलेक्ट हुए हैं और टोटल जो कैंडिडेट है वो 260 सेलेक्ट हुए हैं। कहां पर? बेंगलोर एआरओ हेडक्वार्टर में। बेंगलोर का एक रिजल्ट और है लाडलो, देखो यहां पर जो जीडी में 55 बच्चे सेलेक्ट हुए हैं। ठीक है, ये कहां पर? बेंगलोर एआरओ का रिजल्ट है लाडलो, ध्यान रखना। मैं आपको बताऊंगा, एक चीज बता देता हूं आपको, यहां बेंगलोर में जो कट ऑफ गई है ना वो तो काफी कम गई है। ठीक है, बेंगलोर में कट ऑफ कम गई है, इसके पीछे रीजन ये है कि बेंगलोर एआरओ आपको पता है ये पूरा साउथ साइड आ गया, इधर Army का उतना क्रेज नहीं है जितना Rajasthan, हरियाणा, यूपी, पंजाब या दिल्ली इन क्षेत्र में इतना क्रेज उधर नहीं है। तो इधर जिन बच्चों के 35 प्लस भी नंबर थे इनके भी कईयों का सिलेक्शन हुआ है। ये हमारे अकेडमी में से एक दो बच्चे थे उनका भी सिलेक्शन हुआ है, मैंने उनकी भी जानकारी ली है। साथ में जो बच्चे APPLICATION में पढ़ रहे थे उनसे भी मैंने पता किया है। तो आपको बता दूं यहाँ पर कुछ बच्चे जिनके 35 प्लस क्वेश्चन सही किए उनका भी सिलेक्शन हो गया है, कुछ का 30 पर भी हुआ है। ठीक है, लेकिन ये रिजल्ट आपके जो बाकी स्टेट बता रहे हैं जहां पर Army का बोलबाला बहुत ज्यादा, वहां पर ये रिजल्ट नहीं रहने वाला, ये ध्यान रखना। अगला रिजल्ट देखिए, एआरओ रंगा पहाड़ नागालैंड का। यहां पर जो जनरल ड्यूटी है वहां पर उनसाठ बच्चे सेलेक्ट हुए हैं।
ट्रेडमैन में तीन बच्चे टेंथ पास पर और एट्थ पास पर दो बच्चे सेलेक्ट, टोटल चौसठ बच्चे सेलेक्ट। नागालैंड में इधर भी आपको पता है कट ऑफ ज़्यादा नहीं जाती है। यहाँ पर जिन बच्चों ने जिनके सौ नंबर फिजिकल में थे उन्होंने अगर तीस क्वेश्चन भी सही किए हैं तो उनका भी सिलेक्शन हो गया है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर इतनी ही कट ऑफ जाती है। लाडलो नागालैंड हो गए, आंध्र प्रदेश हो गया, अरुणाचल प्रदेश हो गया, आपका मिजोरम, मेघालय, इधर तो और भी ऊपर चले जाते हैं, लेकिन गोवा हो गया, तेलंगाना हो गया, तमिलनाडु हो गया, कर्नाटक हो गया, यहाँ पर ज़्यादा नहीं जाती है कट ऑफ Army की या कोई भी डिफेंस की। इसके अलावा एआरओ संबलपुर उड़ीसा, यहाँ पर ध्यान ध्यान रखना, जनरल ड्यूटी यानी जो Army GD है उसमें 103 बच्चे सेलेक्ट हुए हैं, टेक्निकल में 33 बच्चे सेलेक्ट हुए हैं, ट्रेडमैन में 22 बच्चे सेलेक्ट हुए हैं और जो एट्थ पास ट्रेडमैन है उसमें आठ बच्चे सेलेक्ट हुए, टोटल एक बच्चे सेलेक्ट हुए हैं यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर जो उड़ीसा है, उड़ीसा क्षेत्र में यहाँ पर कट ऑफ नॉर्मल रही है। ध्यान रखना जो बच्चे जिनके 88 नंबर थे और इन्होंने अगर 35 से प्लस स्कोर किया है, यानी 50 में से 35 क्वेश्चन इन्होंने किए हैं सही, तो उसका सिलेक्शन हो गया है। कम से कम अगर आप कम से कम की बात करूँ तो मैं आपको बता दूं 30 पर भी हुआ है जो इन बच्चों के 100 नंबर थे पेपर में। लेकिन अगर आप बिलोंग करते हो मध्य प्रदेश, Rajasthan, दिल्ली, हरियाणा, पंजाब, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, तो आपकी ये कट ऑफ नहीं रहेगी। आपको कम से कम अगर आपके फिजिकल में 100 नंबर है तो आपको 40 टारगेट करना है, अगर 88 है तो 40 प्लस टारगेट करना है कि 40 प्लस क्वेश्चन में सही करूँ लाड दो, ध्यान रखना इस बात का, ठीक है। ये पहला रिजल्ट है। एआरओ सिलीगुड़ी वेस्ट बंगाल, आपको पता है सिलीगुड़ी वेस्ट बंगाल और वेस्ट बंगाल में डिफेंस की जो कट ऑफ रहती है वो कम रहती है, ठीक है, ज़्यादा कट ऑफ नहीं रहती है। जनरल ड्यूटी के लिए इकतीस बच्चे सेलेक्ट हुए हैं, आप इस आंकड़े भी पहचान सकते हो। टेक्निकल का एक ही बच्चा सेलेक्ट हुआ है, कई जगह ऐसा हुआ है टेक्निकल का जैसे एक एक बच्चा ही पास हुआ फिजिकल मेडिकल में ही, ठीक है। तो यहाँ पर तो एक कम से कम दो या तीन बच्चे ही कंपटीशन में थे, कई जगह ऐसा है। तो उनको मत देखिए, आप जिस स्टेट से बिलोंग करते हो, जिस स्टेट में आप जिस एआरओ से बिलोंग करते हो, वहां पर कौन से जिले और वहां पर Army का क्रेज कितना है, वहां कंपटीशन उस लेवल का होगा, ठीक है। क्योंकि हर एक बीआरओ की अल, अपनी अपनी अलग अलग मेरिट गई है, ध्यान रखना सभी की। आप देख रहे हो यहाँ पर जो ट्रेडमैन में पांच और ट्रेडमैन एट्थ बेस पर दो बच्चे सेलेक्ट हुए। ये तीनों जो लिस्ट आपने देखी है, ये तीनों की तीनों क्या लाड लो, ये रिजल्ट अभी आया है कल की डेट में, इससे पहले भी दो लिस्ट आपके सामने आ चुकी है, उनमें भी आपने देखा होगा। अब बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं सर कट ऑफ क्या रहेगी, तो मैं आपको बता दूं, एक नॉर्मल बता दूं जो मुख्य स्टेट से बिलोंग करते हैं जहां Army का क्रेज है। अगर आपके 88 फिजिकल में है तो लाड दो आपको टारगेट 40 प्लस का करना है, ठीक है, कि 40 प्लस क्वेश्चन आप सही करो। क्यों, पेपर Army का जिस हिसाब का आता है उस हिसाब से आप 40 क्वेश्चन आराम से सही कर सकते हो, क्योंकि हर रोज अगर आप आजमाना चाहते हो तो Army Agniveer के लिए क्लास लगती है लाड दो शाम सात पीएम पर मेरी।
आप वो क्लास लीजिए, मेरे साथ टेस्ट दीजिए, आपको पता चल जाएगा कि आप कितने नंबर ले आओगे। हर रोज लगेगी ये, जब तक आपका एग्जाम नहीं होगा, साल के तीन सौ पैंसठ दिन लगती है, ठीक है। और जो बच्चा इसमें जितने नंबर लाएगा उतना ही आप वहां पे लाओगे, ठीक है। और जिन बच्चों के सौ है वो चालीस के आसपास रह सकते हैं, यानी पैंतीस टू चालीस। लेकिन आपका कम से कम जो स्कोर है वो आप कोशिश करिए कि क्वेश्चन नंबर नहीं बता रहा हूं, क्वेश्चन बता रहा हूं, कम से कम आप पचास में से पैंतीस प्लस क्वेश्चन तो सही करना ही करना है। किस कंडीशन में? जब आपके फिजिकल के सौ है, यानी अड़तीस, उनचालीस, चालीस, तो सिलेक्शन होने के चांसेस है। अगर आपके अट्ठासी, एटी एट नंबर है तो आपको चालीस प्लस सही करने, चाहे बयालीस हो चाहे पैंतालीस हो, ठीक है लाडलो। तो आपको पेपर में मेहनत करने की जरूरत है। जिन बच्चों के एटी एट है, जिनका मैं रिजल्ट बता रहा हूँ, यहाँ पर Army कट ऑफ कम ही जाती है, लेकिन फिर भी वहाँ पर ठीक ठाक गई है पिछली वैकेंसियों की बजाय। इस बार मेरिट उनसे ठीक है, यानी अच्छी है, ऊपर गई है, पहले जाती थी उससे भी। तो अब सोच लीजिए आप, ठीक है लाडलो। जय हिंद, जय भारत।